हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका exam guruji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 6 जून 2020 है और आज की वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उसके अलावा ये पीडीएफ आपको हमारी वेबसाइट पर मिलेगी और एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगी। एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड कीजिएगा अगर अभी तक आप आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो। आगे बढ़ेंगे, ये हमारी टेस्ट सीरीज है, चार सौ निन्यानवे रुपये में आप लोगों के लिए अवेलेबल है और तीन सौ निन्यानवे जिन लोगों ने हमारे नोट्स परचेस किए हैं उन लोगों के लिए अवेलेबल है। इसके अलावा अभी आप हमारे नोट्स परचेस कर सकते हैं और कोर्स भी परचेस कर सकते हैं, एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। बात करेंगे अब हम आज के थॉट की। थॉट ऑफ the day आज का हमारा है कि सफलता का एक आसान फार्मूला है, सफलता का एक सिंपल सा नियम है। नियम क्या है कि आप अपना सर्वोत्तम दीजिए, यानी कि जो आप कर सकते हैं मेहनत, अपनी मैक्सिमम दीजिए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, पूरे फोकस के साथ अपने काम को करिए। जब आप ये सब करते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलती है। असंभव है कि आपको सफलता ना मिले। तो आप क्या करना है अपने को कि जिस भी काम में आपने हाथ डाला है उसमें अपना पूरा दे दीजिए, हंड्रेड परसेंट दे दीजिए और दुनिया की सारी चीज़ों को आप भूल जाइए, तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि एनपीसीआई ने किस नाम का एक artificial intelligence virtual assistant launch किया है और इसका नाम है पाई, यानी कि डी ऑप्शन सही है। काफ़ी सारे लोगों ने सही उत्तर दिया, उनमें से तीन उत्तर जो आपने पसंद किए हैं, पहला उत्तर शिवम सिंह का है, दूसरा अंजलि पाठक का है, तीसरा उत्तर पवन राजपूत का है। आप तीनों को बधाई और आप भी चाहते हैं आपका नाम कमेंट उत्तर यहाँ पर आए तो ध्यान से वीडियो को अंत तक जरूर देखो। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का। पहला प्रश्न है कि भारत और किस देश के बीच पहली बार वर्चुअल समिट का आयोजन किया गया है? भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ। दूसरा प्रश्न, day of innocent children victims of aggression ये कब मनाया जाता है? तो ये चार जून को मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न, भारत सरकार ने वंदे भारत मिशन के तहत कौन सी पहल शुरू की है? तो इसका नाम है स्वदेश पहल। चौथा प्रश्न, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट। और पांचवा प्रश्न कि किसने सीआईआई के अध्यक्ष के का पदभार ग्रहण किया है? तो ये कोटक, उदय कोटक ने किया है। छठवां प्रश्न है कि वाफ्टा के नए अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये हैं कृष्णेंदु मजूमदार। और सातवां प्रश्न कि किस जाने माने फिल्मकार का हाल ही में निधन हो गया है? तो इनका नाम है वासु चटर्जी। आठवां प्रश्न, केंद्र सरकार ने किन किसानों के लिए क्रेडिट कार्ड अभियान शुरू किया है? तो ये डेयरी किसानों के लिए शुरू किया गया है। ये थे हमारे कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे और आज के current affairs का पहला प्रश्न कि भारत और किस देश के नेतृत्व वाले वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट में शामिल हो गया? तो भारत जो शामिल हुआ है ब्रिटेन के नेतृत्व में ये जो है समिट हुई थी, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत ब्रिटेन के नेतृत्व वाले वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट में शामिल हुआ है और ये शिखर सम्मेलन जो था जीएवीआई वैक्सीन अलायंस, इसके लिए कम से कम इस अलायंस को सात दशमलव चार बिलियन अमेरिकी डॉलर का फंड जुटाना है। उसी के लिए इस जो है समिट का आयोजन किया गया था। और GAVI यानी गावी गठबंधन 2000 में हुआ था, इसमें यूनिसेफ शामिल है, WHO शामिल है, Bill and Melinda Gates Foundation शामिल है, वर्ल्ड बैंक शामिल हैं, कई सारी अनुसंधान एजेंसीज, रिसर्च एजेंसीज इसमें शामिल हैं, वैक्सीन निर्माता और कई सारे निजी क्षेत्र के भागीदारी की भागीदारी के तहत यानी इन सब लोगों ने मिलकर इसका गठन किया है। 2014 में भारत इसका प्राप्त करता देश यानी कि इससे वैक्सीन वगैरह चीज़ों को प्राप्त करता था, लेकिन बाद में दान देने लगा भारत, तो इसमें दाता देश बन गया और अब तक भारत ने इस अलायंस में करीब 12 मिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया है। तो ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, दूसरे प्रश्न की बात करेंगे कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। तो ये दिवस 5 जून को मनाया जाता है। MPPSC, vyapam और जितने भी परीक्षा एजेंसीज हैं, चाहे वो एसएससी वगैरह हो, सबका ये फेवरेट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के रूप में मनाया जाता है। और 2020 का जो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया उसकी थीम थी जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी। और जो केंद्रीय प्रका-, केंद्रीय मंत्री हैं पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी, उन्होंने विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर नगर वन कार्यक्रम की भी शुरुआत की है। तो ये आपको याद रखना है कि नगर वन कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। एक और चीज़ आपको याद रखना है कि इसका हमेशा एक मेजबान देश होता है। भारत पहली बार 2018 में जो विश्व पर्यावरण दिवस था उसका मेजबान देश था। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे तीसरे प्रश्न की कि WTO world trade organisation में राजदूत और भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है। तो ये नियुक्त किए गए हैं ब्रजेंद्र नवनीत, यानी कि डी बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो ब्रजेंद्र नवनीत, नवनीत इनको विश्व व्यापार संगठन यानी कि WTO world trade organisation में राजदूत के रूप में और भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्हें WTO में भारत के स्थायी मिशन यानी कि जो परमानेंट मिशन ऑफ इंडिया है उस वहाँ जो जनेवा में है वहाँ पर तैनाती उनकी हुई है और उन्होंने स्थान लिया है जयस दीपक का। अब विश्व व्यापार संगठन की बात करें, WTO की बात करें तो स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को, मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। आगे बढ़ेंगे, बात चौथे प्रश्न की होगी कि विश्व आर्थिक मंच कब अद्वितीय, अद्वितीय मतलब अपनी तरह का पहला ट्विन समिट की मेजबानी करेगा। तो जो विश्व आर्थिक मंच है उसके द्वारा जनवरी 2021 में इस समिट का आयोजन किया जाएगा। सी ऑप्शन सही है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जनवरी 2021 में एक अद्वितीय ट्विन समिट इसकी मेजबानी करेगा और द ग्रेट रिसेट थीम पर इस समिट का आयोजन स्विट्जरलैंड के दावोस में किया जाएगा और दावोस में हमेशा आयोजित होती है और ये इक्यावनवीं समिट होगी। इसमें WEF यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के शिखर सम्मेलन के मुख्य कार्यक्रम के दौरान दुनिया भर के करीब 400 शहरों के वर्चुअल लिंकअप के माध्यम से व्यापक भागीदारी की उम्मीद है, यानी कि वर्चुअली इस समिट का आयोजन किया जाएगा। बात विश्व आर्थिक मंच की करते हैं तो इसका जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड में एक गैर लाभकारी संस्था यानी एनजीओ के रूप में कार्यरत है और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है।
आगे बढ़ेंगे, पांचवें प्रश्न की बात करेंगे। गवर्नमेंट के द्वारा एक टूलिप इंटर्नशिप कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो ये किन के लिए बेसिकली कार्यक्रम है, किन के लिए शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया शुरू किया गया है इंजीनियरिंग स्नातक यानी कि इंजीनियरिंग बैचलर्स के लिए। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो जो आवास, शहरी और विकास पर्या विकास मंत्रालय है और मानव संसाधन विकास मंत्रालय, दोनों ने मिलकर एक ट्यूलिप के नाम से एक इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू किया है। और इस कार्यक्रम के तहत जो नए इंजीनियरिंग छात्र हैं, स्नातक हैं, उनको भारत में 4400 शहरी स्थानीय निकाय और 100 स्मार्ट शहरों के साथ काम करने का अवसर मिलेगा। इसका ट्यूलिप का फुल फॉर्म क्या होता है? The urban learning internship programme. इस कार्यक्रम में शामिल हितों के क्षेत्र हैं, यानी कि किन किन क्षेत्रों पर काम करेगा, इंटर्नशिप मिलेगी। वित्त पोषण, शहरी नियोजन, पर्यावरण नियोजन, स्वच्छता और बुनियादी ढांचा, पर्यावरण इंजीनियरिंग। तो ये विषय हैं जिन पर यह कार्यक्रम शुरू किया गया है। आगे बढ़ेंगे, छठवें प्रश्न की बात होगी कि किस संस्था ने पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड बनाने की घोषणा की है और ये जो घोषणा की गई है वह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई के द्वारा की गई है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो जो भारतीय रिजर्व बैंक है उसके द्वारा पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड यानी कि पीआईडीएफ इसके गठन का बात की गई है। और इस फंड में आरबीआई का लक्ष्य है कि भारत भर में विशेष रूप से जो अनडिजर्व्ड क्षेत्र हैं उनमें भुगतान प्रणाली के डिजिटलीकरण को प्रोत्साहित किया जाए। यानी कि कुल मिलाकर सीधी सीधी बात है कि जितना अधिक से अधिक डिजिटल पेमेंट का डिजिटलाइजेशन हो वो इसके लिए ये फंड काम करेगा। और पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की अगर हम बात करें तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा इसमें 250 करोड़ रुपए का प्रारंभिक योगदान दिया गया है और कुल राशि का आधा यानी कि लगभग 250 करोड़ रुपए बाकी कौन देगा, तो इसका हिस्सा जो कार्ड जारी करने वाले बैंक हैं वो देंगे और देश में परिचालित कार्ड नेटवर्क को द्वारा वहन किया जाएगा। तो कार्ड नेटवर्क जो है वो देंगे और बैंक देंगे और आधा हिस्सा आरबीआई देगा। बात आरबीआई की करें तो एक अप्रैल 1935 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय मुंबई में और गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। बात करेंगे सातवें प्रश्न की कि गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो ये पहला राज्य बना है केरल, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो केरल राज्य सरकार ने केरल फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क के फोन इस नाम से एक परियोजना को मंजूरी दी है, इस परियोजना को घोषित किया है। और इस परियोजना में केरल में जो गरीब रेखा से नीचे रहने वाले सभी नागरिक हैं उनको मुफ्त हाई स्पीड इंटरनेट दिया जाएगा। और इस तरह केवल केरल जो है गरीब लोगों को मुफ्त हाई स्पीड ब्रॉडबैंड प्रदान करने वाला पहला राज्य होगा। इसके साथ केरल पहले ही ये जो ब्रॉडबैंड है या इंटरनेट है इसको मौलिक अधिकार घोषित कर चुका है नागरिकों का।
बात करेंगे केरल की, तो मैप में देख लीजिए केरल भारत का सबसे अधिक साक्षर राज्य है केरल, और राजधानी यहाँ की तिरुवनंतपुरम है। मुख्यमंत्री पी विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है। लोकसभा की 20 सीटें हैं, राज्यसभा की 9 सीटें हैं, विधानसभा की यहाँ पर 141 सीट्स हैं। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो एराविकुलम नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, पेरियार नेशनल पार्क है, अनाईमुडी शोला नेशनल पार्क है, एरविकुलम नेशनल पार्क है और माथी केतान शोला नेशनल पार्क है। प्रमुख बांधों की बात करें तो इडुक्की बांध है पेरियार नदी पर, पिची बांध है मनाली नदी पर। आगे बढ़ेंगे, आठवें प्रश्न की बात करेंगे कि एएफसी महिला एशिया कप 2020, ये फुटबॉल का एक कप है, टूर्नामेंट है, इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसकी मेजबानी दी गई है भारत को, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी कि एएफसी, इसने दो हज़ार नाइनटीन सेवेंटी नाइन के बाद पहली बार 2022 में महिला एशियाई कप की मेजबानी के अधिकार भारत को दिए हैं और बतौर मेजबान भारत सीधे ही इसमें क्वालिफाई कर लेगा। और इसी टूर्नामेंट से जो 2023 का फीफा महिला विश्व कप फुटबॉल का विश्व कप होगा उसके लिए क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट के तौर पर काम करेगा, यानी कि इसी में जो क्वालिफाई करेंगे उनको 2023 के फुटबॉल विश्व कप का खेलने का मौका मिलेगा। तो इसको क्वालिफाइंग टूर्नामेंट के रूप में भी काम करने वाला है एशियाई फुटबॉल परिसंघ का ये टूर्नामेंट, ये आपको याद रखना है। अब भारत ने 2016 में एएफसी अंडर 16 चैंपियनशिप, 2017 में अंडर 17 विश्व कप की मेजबानी कर चुका है। इसके अलावा अंडर 17 महिला फीफा विश्व कप, इसकी मेजबानी भी भारत करेगा। इस बार आयोजित होना था लेकिन कोरोना के कारण थोड़ा सा थोड़ा सा उसमें डिले हो रहा है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब बात करेंगे आज के हमारे सवाल की। आज का हमारा सवाल है कि कहां आयोजित होने वाले 36वें राष्ट्रीय खेल कोविड 19 के चलते अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिए गए हैं। तो इन 36वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहां होना था, अंतिम बार इनका आयोजन कब हुआ था, आगे कब कब होगा, तो इन सब की जानकारी मुझे कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। और ये भी बताना मत भूलिएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। आज की बात यहीं समाप्त होगी। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।